Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ winter makeup लुक। तो सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का ऑर्गन ऑयल, 24 के ऑर्गन फेशियल ऑयल है। और विंटर्स में makeup करने के पहले ऑर्गन ऑयल मॉइस्चराइज़र खूब अच्छे से लगाना चाहिए। जिसकी ड्राई स्किन है उसको तो बहुत ही अच्छे से लगाना चाहिए। ऑर्गन ऑयल लगाने के बाद आपको अच्छे से पाँच मिनट तक अपने फेस को मसाज करना है, जिससे ऑयल अच्छे से आपके फेस पे एब्जॉर्ब हो जाए। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ बायोटिक की बायो कोकोनट वाइटनिंग क्रीम। ये ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छी है। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे से मॉइस्चराइज़ करेगी आपके फेस को। और मैं इसको लगा लूँगी, फिर इसे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी अपने फेस पे, जिससे आपका makeup सेट रहे और बिल्कुल भी फटे नहीं। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ बायोटिक की lip balm, whitening lip balm है, इसे मैं अच्छे से लगा लूँगी। तो मैंने अपना फेस अच्छे से प्रेप कर लिया है, अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लिया है। फिर अब मैं makeup स्टार्ट कर रही हूँ। makeup स्टार्ट में सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ पर्पल का 24 के गोल्ड Primer। सबसे अच्छा Primer है, मुझे पर्पल के Primer ये बहुत अच्छा लगता है, तो मैं सिर्फ यही Primer यूज़ करती हूँ। मेरे पास स्विस ब्यूटी का भी है, लेकिन उसको मैं कम यूज़ करती हूँ, इसे ज़्यादा यूज़ करती हूँ। ये आपके पोर्स को लॉक करता है और काफ़ी स्मूथ है और आपका makeup भी इससे अच्छे से सेट रहता है, बेस अच्छा टिका रहता है। तो इसलिए मैं पर्पल का 24 के गोल्ड Primer ही यूज़ करती हूँ। इसको मैं अच्छे से लगा लूँगी। आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं, लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हैं। Primer को मैं अच्छे से अप्लाई कर लूँगी अपने फेस पर। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ ग्लैम 21 का एल्यूमिनेटर makeup बेस। ये काफ़ी अच्छा makeup बेस है, इसे मैं विंटर्स में ही यूज़ करती हूँ, मैं समर में नहीं यूज़ करती। और काफ़ी अच्छा होता है, इससे आपके फेस में काफ़ी अच्छी शाइन आ जाती है। जैसे मैं स्विस ब्यूटी का Primer लगाती थी उससे अच्छी शाइन आती थी, वैसे ये भी ग्लैम 21 का एलिमिनेटर भी बहुत अच्छा होता है, काफ़ी अच्छी शाइन आ जाती है फाउंडेशन के पहले और Primer के बाद इसको लगाना चाहिए। तो मैं इसको पहले लगाऊंगी, फिर उसके बाद फाउंडेशन अप्लाई करूँगी। फिर मैंने मेबलिन का ये एज रिवाइंड कंसीलर लगाया था अपनी अंडर आइज़ पे, क्योंकि मेरे बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल हैं। फिर इसे मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया अपने आइज़ पर। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का super stay 24 hour full coverage foundation. सबसे अच्छा फाउंडेशन है और इसका नंबर है 220 नेचुरल। आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मुझे मेबलिन का सिर्फ यही फाउंडेशन सबसे अच्छा लगता है और भी कोई ब्रांड का मुझे नहीं अच्छा लगता। अब जब से मैंने ये फाउंडेशन लगाना शुरू किया है तो आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं और इससे आपका बेस काफ़ी अच्छा सेट रहता है, काफ़ी अच्छे से सेट रहता है आपका बेस और काफ़ी अच्छे से ये ब्लेंड होता है। आप देख सकते हैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ और बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो रहा है। इसका कवरेज बहुत अच्छा है, फुल कवरेज है।
और बस थोड़ा सा लगाने से अच्छा कवरेज दे देता है आपके फेस में, आपको ज़्यादा फाउंडेशन ये लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हैं मेरा बेस अच्छे से सेट हो चुका है। फिर इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ किस ब्यूटी का 24 के गोल्ड makeup फिक्सर। ये makeup फिक्सर काफ़ी अच्छा है, इसे मैं स्प्रे कर लूँगी और पाँच मिनट तक वेट करूँगी, फिर मैं कंसीलर लगाऊँगी। ये है फिट मी कंसीलर, मेबलिन का फिट मी कंसीलर। मैं अपनी आइज़ पे थोड़ा सा लगाऊंगी, ज़्यादा नहीं लगाऊंगी। और फिर मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। अब फिर मुझे अपना फेस जहाँ जहाँ हाईलाइट करना है मैं वहाँ वहाँ कंसीलर लगा लूँगी, नोज़ पे, चीक्स पे, चिन पे, फोरहेड पे। फिर मैं उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। हाईलाइटिंग के लिए कंसीलर ज़रूर लगाना चाहिए, बिल्कुल स्किप नहीं चलना करना चाहिए, क्योंकि कंसीलर लगाने से ही आपका फेस अलग हाईलाइट होता है। फिर मैं लैक्मे का रोज़ पाउडर लूँगी, उसे मैं लगा लूँगी, अच्छे से सेट कर लूँगी अपने पूरे फेस पे। इसका शेड नंबर है ज़ीरो टू वार्म पिंक। इसे मैं अच्छे से लगा लूँगी, अपना बेस सेट कर लूँगी। तो अब मैं आई शेडो अप्लाई करने जा रही हूँ। मैंने ब्यूटी ग्लेस का आई शेडो पैलेट लिया है, फिर मैं इसे लगाऊंगी। तो पहले मैं अपनी आइज़ पर थोड़ा सा पाउडर लगा रही हूँ, जिससे मेरा अगर आई शेडो गिरता है तो वो फेस पे ना लगे। फिर मैंने मिनीसो की ब्रशेज़ ली हैं, मिनीसो की ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ। फिर मैंने आई शेडो पैलेट से ऑरेंज कलर लिया आइज़ पे लगाने के लिए। फिर मैं अब इसको ब्लेंड करूँगी। आउटर लिड से मैं ब्लेंडिंग करना स्टार्ट कर रही हूँ और इनर लिड तक मैं इसको लेकर जाऊँगी। और मुझे कोई आइडिया नहीं था मैं कौन सा आई शेडो अप्लाई करूँ, तो मैंने बस ऑरेंज कलर लिया और उसको ब्लेंड करना स्टार्ट कर दिया। इसे मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। और फिर मैंने ली है एन के makeup की आई शेडो पैलेट और लकी चार्म इसका नेम है। और इससे मैंने ब्राउन कलर लिया है, उसे मैं आईलिड पे अप्लाई करूँगी धीरे धीरे से और अच्छे से मैं उसे ब्लेंड कर लूँगी। फिर मैंने एक फ्लैट ब्रश ली, इससे मैं अपना आईलाइनर लगाऊंगी। तो मैंने एक मेबलिन की आई शेडो पैलेट ली, उससे मैंने ब्लैक कलर लिया, फिर उसे मैं आईलाइनर की तरह लगाने लगी फ्लैट ब्रश से और काफ़ी अच्छे से आईलाइनर लग गया। मुझे आईलाइनर जेल या आईलाइनर पेंसिल की ज़रूरत नहीं पड़ी, इससे भी काफ़ी अच्छे से लग गया, जैसा जितना मुझे चाहिए था उतना हो गया। फिर मैंने लिया है किस ब्यूटी का कर्लिंग ब्लैक मस्कारा। ये मस्कारा भी काफ़ी अच्छा है, आपकी लेसेस इससे काफ़ी अच्छे से कर्ल हो जाती हैं, तो मैं इसलिए ये वाला मस्कारा यूज़ करती हूँ। किस ब्यूटी का ये मस्कारा है, काफ़ी अच्छा है। और फिर मैंने ऑरेंज कलर लिया और अपनी लोअर लाइन पे थोड़ा थोड़ा सा अप्लाई कर लिया। फिर मैंने कंटोरिंग के लिए जो मैंने ब्राउन कलर अपनी आईलिड पे लगाया था वही मैंने अब कंटोरिंग के लिए यूज़ किया। ये मैंने एक हैक देखा था तो मैंने सोचा इसको मैं ट्राई करती हूँ, तो ठीक ठाक लग गया, अच्छे से ये कंटोर भी हो गया, ब्लेंड भी हो रहा था, पर इतना कुछ खास नहीं है। हैक था तो मैंने इसे ट्राई कर लिया, तो आप देख सकते हैं ब्लेंड हो गया। काफ़ी टाइम लगा मुझे इसे ब्लेंड करने में, पर ये अच्छे से ब्लेंड हो गया। फिर उसके बाद मैंने अपने नोज़ की कंटोरिंग की, उसी आई शेडो से काफ़ी अच्छे से नोज़ कंटोरिंग भी मेरी हो गई। फोरहेड पे भी मैंने थोड़ी सी कंटोरिंग कर ली, फिर ब्रश से मैंने इसे ब्लेंड कर लिया तो ब्लेंड हो गया था अच्छे से। आप देख सकते हैं नोज़ भी मेरी ठीक लग रही है। तो ये हैक ठीक ठाक है, आप ये हैक भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने लिया है लॉरियल पेरिस का ब्लश, पिंक कलर का ब्लश है। मैंने तीनों कलर एक साथ लिए और अपनी चीक्स पे लगा लिया। काफ़ी अच्छे से इसका पिगमेंटेशन आ जाता है। इसे मैंने चीक्स पे, नोज़ पे अच्छे से लगा लिया है। तो अब मैं यूज़ कर रही हूँ आइकॉनिक लंदन का हाइलाइटर। ये है लिक्विड हाइलाइटर। मैंने इसे फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया है, मुझे नहीं पता ये कैसा है और फर्स्ट टाइम मैं यूज़ कर रही हूँ। आप देख सकते हैं ये फुल एकदम भरा हुआ है और काफ़ी अच्छा है। मैंने इसको लगाया, इससे ग्लो काफ़ी अच्छा आ रहा है, आप देख सकते हैं। मैं आपको लगा कर दिखाती हूँ, बहुत ही सही हाइलाइटर है। मैं इसको अब हमेशा इसे यूज़ करूँगी। पैराबिन फ्री है और कोई एनिमल टेस्टिंग भी नहीं है। काफ़ी अच्छा हाइलाइटर है, तो मैंने इसे मंगाया था। इसका रिव्यू भी मैं आपको दूंगी। मैंने तीन सेट मंगाए हैं इसके, तीनों का रिव्यू मैं जल्दी कोई वीडियो बनाकर मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसा है। और आप देखिए कितना अच्छा शाइन आ गया है मेरे फेस पे। सच में ये हाइलाइटर बहुत अच्छा है। मैं आपसे ज़रूर बोलूँगी कि आप इसे एक बार परचेज़ करके देखें, क्योंकि मुझे ये बहुत अच्छा लगा और मैंने अपने नोज़ पे हर जगह अच्छे से इसे अप्लाई कर लिया है। मैंने फिंगर से किया है, आप ब्रश से भी अप्लाई कर सकते हैं, हाईलाइटिंग वाली ब्रश से। तो अब मैं यूज़ कर रही हूँ lipstick PopXo makeup collection no drama mini lip kit lipstick है। इसका रिव्यू मैंने अपनी एक शॉर्ट वीडियो में दिया है। इसमें थ्री सेट्स होते हैं, आप देख सकते हैं वो वीडियो जाके। और काफ़ी अच्छे कलर हैं इन तीनों के, तो मैंने ये वाला कलर लिया, मेरे MakeupLook से थोड़ा सा मैच कर रहा था तो मैंने ये कलर अप्लाई किया। फिर मुझे ये थोड़ा लाइट लग रहा था तो उसके बाद मैंने माई ग्लैम का लिपस्टिक ली, मैट लिपस्टिक है, डस्की कलर है, तो मैंने उसे अप्लाई किया। बहुत ही प्यारा शेड है ये भी, तो मैंने दोनों को अप्लाई किया। इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा बना और इसका शेड अच्छा लग रहा था मेरे लिप्स पे और मेरे makeup से भी मैच हो रहा था, इसलिए मैंने ये शेड बना लिया और बहुत अच्छा आया इसका लुक, आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने अपनी आईब्रो फिल की, इसे सही नहीं लग रही थी तो मैंने ब्लैक कलर से थोड़ी थोड़ी सी कर ली। और ये देखिए मेरा MakeupLook कंप्लीट हो गया। आपको मेरा ये MakeupLook कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं अब आपसे मिलूंगी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में या फिर नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय गाइस, टेक केयर।